नमस्कार, मैं हूं आरजे मीत और मैं आ चुका हूं Nimbark Fashions लिमिटेड के स्टॉल पे जो Yarn Expo 2022 हमारा हो रहा है उसमें, और मेरे साथ जुड़े हैं Mahesh Maheshwari सर। सर, मुझे ये जानना है कि Nimbark जो है उसकी लेगेसी किस तरह से आ, इस बार आप दर्शा रहे हैं, क्या नया लेकर आए हैं?
Nimbark Fashions लिमिटेड हम लोग इसी इस बात को लिए जाने जाते हैं कि मार्केट में नया ट्रेंड दें। इस बार हमने तीन चार नए प्रोडक्ट, नए इस तरीके के प्रोडक्ट बनाए हैं जो अभी तक मार्केट में नहीं हैं। एक हमने बनाया ग्रेनाइट yarn, जो कैटोनिक और पॉलिएस्टर को मिक्स करके बनाया है और उसमें कई तरह के इफेक्ट ले सकते हैं फैब्रिक बनने के बाद में। उसको टोन टू टोन डाइंग भी कर सकते हैं, उसको क्रॉस डाइंग भी कर सकते हैं और उसकी जो फील है पॉलिस्टर होते हुए भी मोडाल और विस्को जैसी फील आती है।
ओके
और दूसरा हमने प्रोडक्ट बनाया है, एक प्रोडक्ट पॉलिस्टर है क्योंकि Surat पॉलिस्टर की मंडी है, यहाँ पे पॉलिस्टर डाइंग काफ़ी इजीली होता है, तो कॉटनाइज पॉलिस्टर फाइबर मंगा के और ऐसा ऐसा yarn बनाया जो लुक और फील में कॉटन जैसा है और डाइंग के लिए पॉलिस्टर है।
ओके
तो आज तो कॉटन आसमान छू रहा है, कॉटन का प्राइस तो अभी ऐसा लगता है कि भाई वाइट गोल्ड हो गया है। <laughs> तो तो उसके हिसाब से एक अफोर्डेबल प्रोडक्ट जो इंडियन कम्युनिटी को अफोर्डेबल प्रोडक्ट चाहिए भी है और Surat उसके लिए जाना भी जाता है, तो उस हिसाब से हमने एक वो प्रोडक्ट बनाया है।
एक अफोर्डेबल प्रोडक्ट हाँ, ट्रू,
एक हमने एक नेचुरल फाइबर जो बेम्बू आ रहा है उसमें बहुत बड़ी रेंज बनाई है।
okay
bamboo upcoming fibre है और सिल्क का सब्स्टिट्यूट भी है,
okay
तो उसकी फॉल और उसकी फिनिश जो है वो बहुत ही बहुत ही अलग बैठ रही है। तो उसमें हमने काफ़ी प्रोडक्ट अभी बनाए हैं। और इसके अलावा हमने प्रोडक्ट जो बनाए हैं उसमें सिल्क टाइप में, पॉलिस्टर में सिल्क टाइप का इफेक्ट बनाया और वो भी स्पन पॉलिस्टर में।
okay
अभी हुआ क्या है, पिछले तीन चार सालों से जो नई जनरेशन आ रही है उसको टच एंड फील का बड़ा वो लग रहा है कि टच एंड फील कपड़े की इतनी अच्छी होनी चाहिए।
हाँ,
तो जो एयर टेक्सराइजिंग का कपड़ा बनता है उसमें थोड़ा सा कड़कपन आता है।
ओके
अभी वही लुक तो वही चाहिए सब बच्चों को, बट फील उनको सॉफ्टर चाहिए।
ओके
तो पॉलिएस्टर में विस्कोस जैसी फील और सिल्क जैसी सीन, इसमें हमने काफ़ी बड़ी रेंज बनाई है।
okay well Mahesh sir ने बहुत ब्रीफली बताया कि निम्बार्क किस तरह से नयापन जो है इस बार वो लेकर आए हैं और किस तरह से वो प्रेजेंट भी कर रहे हैं। मार्केट के मूड को पकड़ के, यंगस्टर्स के मूड को पकड़ के और इवन अफोर्डेबल रेंज को भी पकड़ के उन्होंने सारे प्रोडक्ट्स की डिज़ाइन की है और वो मार्केट में लेकर आने के लिए उन्होंने मंसूबा बनाया। सर, Yarn Expo 2022 इसे लेकर आपका क्या आपका क्या फीडबैक है या आप क्या कहना चाहते हैं?
आयोजन बहुत बढ़िया है और यहाँ के आयोजक बहुत मेहनत करते हैं। मीडिया में भी इन लोगों ने काफ़ी अवेयरनेस की है। बस मैं आयोजकों से एक ही बात कहना चाहूँगा कि जो विजिटर्स हैं बाहर से भी विजिटर्स आने चाहिए और इस expo को हम international कैसे ले जा सकते हैं। बाहर से भी विजिट, ये exhibitors भी हम लोग बाहर से ला सकते हैं, तो उससे जो लोकल exhibitors हैं उनको भी प्रेरणा भी मिलेगी और नए नए प्रोडक्ट बनाने की चेष्टा भी अच्छी होगी, जो इंडियन टेक्सटाइल मार्केट के लिए काफ़ी अच्छी है। अभी इंडियन टेक्सटाइल मार्केट जो आज जहाँ खड़ा है वहाँ से ऐसा लगता है कि ये बहुत बूम करेगा अगले दस साल तक। मुझे लगता है कि पाँच से आठ साल के अंदर ये मार्केट डबल हो जाएगा, only local market, Indian market. और अभी खर्चा करने की आदत भी बढ़ गई है, पहले पहले, पहले बचत की आदत थी। तो प्रोडक्ट ओरिएंटेड अगर बिजनेस करेंगे तो वो कंपनियां बहुत आगे जाएगी। और यहाँ पे yarn Expo में प्रोडक्ट ओरिएंटेड काफ़ी लोगों ने, मैं एग्जीबिशन सुबह घुमा भी था तो काफ़ी नए प्रोडक्ट इस बार लॉन्च किए हैं जो कि इंडस्ट्री के लिए, इंडियन टेक्सटाइल इंडस्ट्री के लिए काफ़ी अच्छी चीज़ है। तो मैं आयोजकों को अच्छे आयोजन के लिए धन्यवाद देता हूँ और आगे इसको और कैसे बना सकते हैं और आगे अच्छे कैसे ले जा सकते हैं उसके लिए हमारा भी कोई प्रयास होगा तो हम करने के लिए तत्पर रहेंगे।
चलिए, यानी कि Yarn Expo 2023 का पहला बुकिंग तो हमें यहाँ से मिलता हुआ दिख रहा है और सर इससे भी डबल वाला स्टॉल
थर्टी तक की बुकिंग है हमारी। <laughs>
सर ने तो थर्टी तक की बुकिंग कर दी है। ओ माय गॉड, मतलब मैं सर को इतना भरोसा है कि ये ब्रांड जो है, चैम्बर का जो है, ये ब्रांड जो है वो बहुत ही आगे ले जाएगा, बिजनेस को एक अलग ही बूस्ट देगा। Thank you so much sir.
ये एग्जीबिशन स्टार्ट करने में थोड़ा योगदान हमारा भी है, क्योंकि जब सबसे पहले एग्जीबिशन स्टार्ट करने के लिए चेयरमैन सिंह मुंद्रा जी और हेतल भाई हमारे पास आए थे, तो मैंने कहा अगर खाली yarn की expo एग्जीबिशन करेंगे तो दस स्टॉल तो मैं अभी बुक करा देता हूँ आपकी।
Ji sir.
पहले मेरी तो बुक कर लो, और नौ महीने उसी एग्जीबिशन में बुक भी करा दी थी। तो मैं Surat मार्केट के लिए काफ़ी आसान्वित हूँ। बहुत प्रोग्रेसिव मार्केट है और प्रोग्रेसिव लोग भी हैं Surat के।
तो सर ने भी Yarn Expo को शुरू करने में, इनिशिएट करने में अपना बहुत अमूल्य योगदान दिया है और शायद इसी वजह से आज ये इंडस्ट्री जो है वो बूमिंग कर रही है। Sir thank you so much for your initiation और आपके सहयोग के लिए थैंक यू सो मच. फिर से मिलेंगे इसी तरह से सर 2023 में भी, और उस टाइम पे इससे भी चार गुना बड़ा स्टॉल जो है उसमें हम पूरी तरह से चक्कर लगाए और घूमते घूमते आपका Interview लें, यही हम मंसूबा रखते हैं sir. Thank you sir, thank you, thank you.